तो दोस्तों इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं shaktimaan Is Back. <laughs> shaktimaan की एक movie अनाउंस हो गई है। सोनी पिक्चर्स इंडिया ने अनाउंस कर दिया कि भाई आपका जो फेवरेट shaktimaan कैरेक्टर था वो अब एक movie के रूप में आ रहा है। यहां पर अभी ये नहीं बताया गया है कि कौन एक्टर इसको करेगा। श्री mukesh khanna जी इस रोल को निभाते हुए आए हैं, अभी तक सब यही जानते हैं कि वही हैं। और दूरदर्शन पर सबसे सक्सेसफुल अगर कोई सुपर हीरो या इंडिया का सबसे पहला सुपर हीरो shaktimaan ही है। नो डाउट उसकी फ़ैन बेस, फ़ैन फॉलोइंग और बहुत वो मतलब क्रेज़ जो है वो बहुत ज़्यादा है अब भी, जबकि इस प्रोग्राम को, इस शो को ख़त्म हुए कई साल हो गए, दशक से भी ऊपर हो गया, बहुत वक्त हो गया, लेकिन आज भी इसका क्रेज़ है। आज भी किसी को shaktimaan बोलो तो लोगों को पता है, क्योंकि भारत का अगर कोई पहला सुपर हीरो था तो shaktimaan था। अब यहाँ पर एक टेक चैनल पर किसी movie के बारे में बात करना, आप सोच रहे होगे ये क्या हो रहा है। मैं बात करने वाला हूँ shaktimaan क्यों ज़्यादा पॉपुलर हुआ था उस वक्त पे, क्योंकि उस जमाने में जब हमको पता ही नहीं था कि ग्रीन स्क्रीन होती क्या है। आपको पता था 2000, 2001 में, क्या 97 में आपको पता था वीएफएक्स क्या होता है, ग्रीन स्क्रीन क्या होती है? जब हमें पता ही नहीं था, और हम, हम, हम में से बहुत लोग तो पैदा ही नहीं हुए होंगे। जो अभी वीडियो को देख रहे हैं ना, वो शायद 1997 में पैदा भी नहीं हुए थे। तब ये लोग सब VFX, special effects, green screen, ये सारी चीजें इस्तेमाल किया करते थे। तो उस जमाने के हिसाब से ये बहुत एडवांस्ड चीजें थी। जैसे आज के ज़माने में एआई से इस्तेमाल करके अगर बहुत रियलिस्टिक ग्राफिक्स बना दिए जाए ना, उस जमाने की वो चीज़ थी वो। और उसका इस्तेमाल करके भारत में पहली बार कोई सुपर हीरो आया था। उसको ब्रॉडकास्ट करना, उसकी सारी टेक्नोलॉजी देखना, छोटे बड़े करना, हवा में उड़ाना shaktimaan को, एक बहुत बड़ा चैलेंज था 97 में। लेकिन सन 97 में ये चीज़ हो रही थी। अभी जो shaktimaan की movie अनाउंस हुई है, सोनी पिक्चर्स ने की है, तो अब भी ऐसा ही कुछ होने वाला है। आपको क्या लगता है, क्या कोई सुपर हीरो movie बिना वीएफएक्स के और इन सारी चीज़ों के बन सकती है? नहीं बन सकती। आज के वक्त में वीएफएक्स चाहिए बहुत तबाही वाले, एकदम बढ़िया वाले। और अगर सोनी का नाम जुड़ गया है तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि यहां पर वीएफएक्स, स्पेशल इफेक्ट्स और ये थ्री डी वगैरह जो भी होने वाले हैं वो टॉप नॉच होने वाले हैं। इससे क्या होगा, अभी हमारी इंडस्ट्री बहुत आगे बढ़ चुकी है, थ्री डी वाली, एनिमेशंस वाली बहुत आगे बढ़ चुकी है। और अब क्या होता है कि जब भारत में कोई movie बनती है ना जिसमें वीएफएक्स का ज़्यादा इस्तेमाल होता है, तो बाहर से लोग बुलाए जाते हैं, बाहर वाले लोग पूरा, मतलब आजकल क्या है कि कोई भी एक देश का बन होके नहीं रह गया। अगर एक देश में काम हो रहा है तो दुनिया भर के, अमेरिका के, कनाडा के, जापान के लोग आके उसके साथ काम करते हैं और टॉप क्लास, वर्ल्ड क्लास चीजें बनती हैं। यहां पर हमारे पास एक स्टोरी है shaktimaan की, सब जानते हैं, gangadhar shaktimaan और उसका कैसे कुंडलिनी जागरण हुआ था, योग की शक्ति है उसके पास, पुराने संतों ने उसको शक्ति दी है उसने। तो भाई ये हमारे पास बैकग्राउंड जो बेस होता है किसी भी सुपर हीरो का, बहुत स्ट्रांग है और लोगों का इमोशंस जुड़ा हुआ है। अगर ये movie अच्छे से बनी तो मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं कि शायद पूरे वर्ल्ड में एक बहुत अच्छे सुपर हीरो को हम इस्टेब्लिश करने में कामयाब हो जाएं, जो हम अभी तक नहीं हुए। मैं आपको बताऊं, हमारे यहाँ जो सुपर हीरो हैं, क्रिश हैं और एक और भी और भी कुछ हैं, कुछ बने हैं, तो वो फ्लाइंग जट आया था, <laughs> बोलने नहीं वाला था मैं, बट हाँ अच्छी movie है वो भी। क्रिश हैं, तो ये कुछ हैं, लेकिन वो उस वक्त उस वक्त पे जब निकले तो, तो ऐसा नहीं पहुंच पाए जैसे मार्वल, राइट, एवेंजर्स है ना, डीसी कॉमिक्स वाले। तो हो सकता है नियर फ्यूचर में shaktimaan एवेंजर्स के बीच पहुंचे, यू नेवर नो। कौन एक्टर होने वाला है इसके कोई वो अभी पता नहीं है, कब रिलीज होगी इसका भी कोई पता नहीं है, बट अनाउंसमेंट हो गई है। मैं आपको बता दूं कि shaktimaan के ऊपर पहले भी बहुत एक्सपेरिमेंट्स हुए, मतलब पहले भी चीज़ें बननी बनी हैं। जैसे कि आपको पता होगा shaktimaan की कार्टून सीरीज भी है, जो कि टू डी कार्टून सीरीज है, वो यूट्यूब पर है और उसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, लोग उसे देखते हैं। सो दैट मीन्स अगर टू डी कार्टून बन रही है और उसको भी लोग देख रहे हैं, तो अगर कोई movie बनेगी, और ट्रायोलॉजी की बात हुई है, मतलब तीन movie, shaktimaan की तीन movie बैक टू बैक जब होंगी, तो आपको क्या लगता है तबाही मचने वाली है बॉक्स ऑफिस में मेरे दोस्त। और वीएफएक्स बड़े कमाल के देखने को मिलने वाले हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होने वाली है, और वही चीज़ फिर से रिपीट होने वाली है जो 97 में हुई थी। तो मैं तो बस मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं तो फ़ैन हूँ भाई। मैं तो जब छोटा था तो हमारे यहाँ सिर्फ केबल टीवी नहीं होता था, दूरदर्शन होता था। हम लोग इंतज़ार करते थे बारह साढ़े बारह shaktimaan, आर्यमान और ये सारी चीज़ें हम देखते थे, जूनियर जी। <laughs> तो ये भाई न्यूज़ है, बहुत अच्छी न्यूज़ है। इससे इंडिया की वीएफएक्स इंडस्ट्री, स्पेशल इफेक्ट्स वाले लोग, इनको बहुत ज़्यादा रिकॉग्निशन मिलेगा और टेक्नोलॉजी में, वीएफएक्स में और इन सब चीज़ों में लोग और जाएंगे। जब ये movie सक्सेसफुल होगी तो लोग और ऐसी मूवीज़ बनाएंगे। जैसे कि आपको पता है हमारे यहाँ पर ऐसी बहुत सारी कॉमिक, नागराज और ये, हमारे यहाँ इतने सारे कैरेक्टर्स हैं, लेकिन कोई भी कैरेक्टर को एक movie में नहीं ला पाया। हमारे यहाँ ऐसी ऐसी कॉमिक्स निकलती थी, आपको पता नहीं है, जिनके अंदर ऐसे ऐसे कैरेक्टर होते थे। आपको क्या लगता है ये आयरन मैन, ये एवेंजर्स, ये कैप्टन अमेरिका, ये कहाँ से आए? ये सब कॉमिक्स से आए हैं दोस्त। ये स्टैनली नाम का एक आदमी था जिसने ये सब बनाया है इन्हें। वो कामयाब इसलिए हुआ क्योंकि उन्हें movie में ला पाए, अच्छा कैरेक्टर ढूंढ पाए। तो shaktimaan भारत में इस चीज़ की शुरुआत हो सकती है, जैसे कि पहले सुपर हीरो की थी, इस चीज़ की भी शुरुआत हो सकती है। और शायद हमारे जितने भी पुराने कॉमिक्स के सुपर हीरो हैं और सुपर विलन्स हैं, वो शायद बाहर आ जाएं और हमारा भारत देश इस चीज़ के लिए भी आगे जाने जाने लगे कि भाई ऐसा कुछ होता है। मेरी शुभकामना है उन सभी लोगों के साथ जो इस movie को, इस प्रोजेक्ट को आगे लेके आ रहे हैं, और हम वेट कर रहे हैं कि कब आएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपकी भी कोई मेमोरीज जुड़ी हैं पुराने वीएफएक्स टेक्नोलॉजी से, पुरानी सीरीज से या किसी से, तो आप शेयर कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING COURSES हैं, आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.